हैं आप सब। तो आज की इस वीडियो में लोग बात करने वाले हैं, देखिए जैक बोर्ड में आप सभी बच्चे क्लास एट से लेकर क्लास ट्वेल्व तक पढ़ते हैं, तो आप सभी बच्चों को मालूम होना चाहिए कि जैक बोर्ड ने अपना देखिए पैटर्न बदल दिया एग्जाम का। अब झारखंड में देखिए जो भी एग्जामिनेशन होंगे आप सभी बच्चों का जैक बोर्ड का सबका एक ही पैटर्न पर यहाँ पर परीक्षा आयोजित किया जाएगा। क्या है ये पैटर्न, आइए आज के वीडियो में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए बच्चों तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर अगर नहीं हुआ है तो चैनल सब्सक्राइब करिएगा, साथ में बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिएगा ताकि इसी प्रकार पल पल का हर अपडेट आपको हमारे चैनल मिलता रहे। देखिए क्या जानकारी दी हुई देखिए आज के अखबारों में कि झारखंड में सभी परीक्षाएं अब एक ही पैटर्न पर आयोजित की जाएगी। सामान्य स्कूलों के साथ या जो नॉर्मल स्कूल है उन सभी बच्चों में मध्यमा और मदरसा के जो विद्यार्थी ओएमआर सीट पर ही परीक्षा देंगे, यानी अब आपसे बच्चों जो एग्जामिनेशन होगा वो ओएमआर सीट पे होगा। इसके लिए मदरसा और मध्यमा की परीक्षा पैटर्न बदलाव किया जाएगा। झारखंड एकेडमिक काउंसिल की बोर्ड में गुरुवार को यह फैसला लिया गया है। और जो जैक के देखिए अध्यक्ष है यानी डॉक्टर अनिल कुमार महतो जी, उनकी अध्यक्षता में बैठक में स्पष्ट हुआ है कि सरकारी स्कूलों में आठवीं परीक्षा, नौवीं और ग्यारहवीं की जो वार्षिक परीक्षा होती थी वो ओएमआर सीट पर होती थी, जबकि टेंथ और ट्वेल्थ का देखिए जो परीक्षा होता था वो ओएमआर भी होता था और आपका लिखित वाद यानी सब्जेक्टिव पेपर भी होता था। ऐसे में जो मदरसा एवं मध्यमा की जो कह सकते हैं समकक्ष कक्षाएं भी इसी तर्ज पर आयोजित किया है। इसके लिए जैक समेत सीबीएसई, आईसीएसई बोर्ड के छात्र छात्राओं की तरह प्रतियोगी परीक्षा के लिए मदरसा एवं माध्यमा के छात्र छात्र तैयार हो सकेंगे। अब मध्यमा के लिए नौवीं में कराना रजिस्ट्रेशन, देखिए ये इसके लिए मध्यमा में सरकारी स्कूलों की नौवीं की तर्ज पर नौवीं में जैसे जैसे क्लास नाइन में रजिस्ट्रेशन उसी आधार पर यहाँ भी किया जाएगा। अब तक दसवीं में रजिस्ट्रेशन और आवेदन पत्र भरे जाते थे, अब स्कूलों में देखिए दो साल पढ़ने के बाद ही मध्यमा की परीक्षा दे सकेंगे। वहीं मध्यमा परीक्षा के विषयवार परीक्षा करने के लिए तीस प्रतिशत को बढ़ा के देखिए यहाँ तैंतीस फीसदी अंक कंपलसरी कर दिया गया। ये जो पहले तीस परसेंट पास होता था वो तैंतीस परसेंट कर दिया गया। जैक बोर्ड ने वैसे व्यावसायिक विषय जिन्हें ना तो कोई छात्र है और ना ही कोई शिक्षक, उन्हें परीक्षाओं से हटाने की मंजूरी दे दी है। साथ ही साथ दस हाई स्कूल और दो इंटर कॉलेज की प्रस्वीकृति की मंजूरी दी। बैठक में उपाध्यक्ष ये लोग मौजूद थे, ये बताया गया। तो ये सिंपली रहा आप सभी बच्चों का कि देखिए जैसे बता दिया गया कि मैट्रिक के लिए नौवीं और बारहवीं के लिए ग्यारहवीं में रजिस्ट्रेशन होता था, या तीन साल के लिए अब मान्य होगा, यानी रजिस्ट्रेशन अब आप एक बार कराइए वो तीन साल वैलिड होगा। अगर तीन साल तक उसी क्लास में और चौथे साल भी परीक्षा देते हैं तो फिर से उसको री रजिस्ट्रेशन मतलब करवाना पड़ेगा। लेकिन अगर आप नाइन्थ में रजिस्ट्रेशन करवा लेते हैं तो नाइन्थ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ आपका झमेला एक ही बार खत्म होगा। इसके विषय के साथ साथ कोई भी बदलाव नहीं कर सकता। लेकिन अब री रजिस्ट्रेशन की जगह तीन साल के बाद फिर से रजिस्ट्रेशन कराना, इसमें विषय नहीं। देखिए कोई बच्चा का तीन साल रहेगा, चौथे साल में करवाना चाहता है तो ही हो सकता है, अदरवाइज आपका चेंज नहीं होगा। एक और जानकारी देखिए यहाँ पर दिया हुआ है कि इंप्रूवमेंट परीक्षा के लिए करना होगा नहीं करना होगा साल में। देखिए जैसे पहले कोई बच्चा इंप्रूवमेंट एग्जामिनेशन देता था तो उसको एक साल वेट करना पड़ता था। अब देखिए कंडीशन लगा दिया गया जैक बोर्ड के द्वारा कि मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट की परीक्षा पास करने छात्र छात्राओं का रिजल्ट जो होगा वो यहाँ पर इंप्रूवमेंट के लिए अब एक साल का इंतजार नहीं करना होगा। छात्र जिस साल परीक्षा पास करेंगे उसी साल होने वाले जो कंपार्टमेंट एग्जामिनेशन होता है उसी के साथ देखिए उसे इंप्रूवमेंट परीक्षा दे सकेंगे। वर्तमान में ऐसा प्रावधान है कि दो हज़ार तेईस में पास अगर जो परीक्षा देना चाहते हैं वो अगर अपना रिजल्ट सुधारना चाहते हैं तो चौबीस की परीक्षा में देना पड़ा। लेकिन अब जो एग्जामिनेशन हुआ चौबीस में, उसमें जो बच्चा अगर अपना इंप्रूवमेंट देना चाहता है इंप्रूवमेंट दे सकता है, वो कंपार्टमेंट के साथ देकर अपना क्लियर कर लेगा। तो ये कुछ जानकारी थी जो मैंने आपसे बच्चों को शेयर कर दिया। तो आशा करूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं इस वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।